हेलो गाइस, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो Vodafone Idea को ख़रीदना चाहते हैं, लेकिन अगर उनके सामने Vodafone Idea से एक छोटा स्टॉक और इससे दुगनी स्पीड के साथ अगर वो भाग रहा हो तो क्या आप उसको ख़रीदना पसंद करोगे या नहीं करोगे? जहां पर दोस्तों एक दिन के अंदर जो है 50% की जो है डिलीवरी बुक हो रही है, मतलब एक दिन के अंदर जो है 50% डिलीवरी उठाया जा रहा है, लोग इतनी ज़्यादा और इतना ज़्यादा स्पीड से वो ख़रीदारी कर रहे हैं। तो ऐसे स्टॉक में केवल आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्ट कर सकते हो, बहुत है, केवल फाइव हंड्रेड रुपीज़ से। अब देखिए ये जो स्टॉक मैं आपको बोल रहा हूँ, केवल देखिए आज के रेट में ये देखिए एट रुपीज़ के आसपास था। मैं आपको पूरा प्राइस भी दिखाऊंगा और नाम भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो देखिए मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, इस कंपनी की खासियत बताने से मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कंपनी प्रॉफिट में है, डेली जो इसमें जो एक दिन के अंदर जो पचास परसेंट की डिलीवरी इसमें बुक हो रही है और कंपनी इसके साथ साथ डेट फ्री भी है, डेट फ्री कंपनी है और लगभग बीस परसेंट के तेज़ी से ये कंपनी जो है भाग रही है, बीस परसेंट की तेज़ी से। तो ये अगर हम देखते हैं Vodafone Idea में तो उसमें डेट बहुत ज़्यादा है, है कि नहीं है, डेट बहुत ज़्यादा है। इस कंपनी में डेट फ्री मिल रहा है आपको, तो ये सही है, ये गलत है। उसके बाद से इसमें आपको डिलीवरी भी काफ़ी अच्छा उठाने को मिल रहा है, लगभग फिफ्टी परसेंट के आसपास से। इसमें Vodafone Idea में आपको ज़्यादातर उठाने को नहीं मिल रहा, ठीक है, तो ये भी सही है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, ये कंपनी थोड़ा लॉस में चल रही है Vodafone Idea, लेकिन ये जो कंपनी मैं आपको दिखा रहा हूँ ये कंपनी आपको प्रॉफिट में नज़र आ रहा है। तो चारों तरफ से मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं प्रॉफिट से, ठीक है। ये है फाइनेंशियली, ये आपको बताया जा रहा है दोस्तों फाइनेंशियली। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, यहाँ आपको बताया जा रहा है, ठीक है, नेट प्रॉफिट एंड लॉस बताया जा रहा है। दोनों जगह अगर आप देख लेते हैं तो यहाँ प्रॉफिट हो रहा था 293 के आसपास। कंपनी छोटी है तो प्रॉफिट भी छोटा होगा, ठीक है ना। और उसके बाद 293 के आसपास, फिर देख सकते हैं 242 के आसपास, मतलब कंपनी के प्रॉफिट में थोड़ा गिरावट हुआ, लेकिन कंपनी अभी भी आपको लॉस में नहीं दिखाई दे रही है। लॉस का मतलब यहाँ पर आपको जो है नेगेटिव साइन दिखाया जाता। और एक दिन के अंदर यहाँ पर देख सकते हैं percentage of deliverable quantity to trade quantity लगभग जो है 47.03% के आसपास है। अप्रोक्सीमेटली हम बोल सकते हैं दोस्तों 50% के आसपास ये टच कर सकता है, क्योंकि आप समझ सकते हो ना, ये जो स्टॉक है, ये जो कंपनी है दोस्तों, केवल थ्री रुपीज़ से चलना स्टार्ट किया, केवल थ्री रुपीज़ से। जैसे कि Vodafone Idea थ्री रुपीज़ से चलना स्टार्ट किया, बात सही है। तो ये जो है अभी चलना स्टार्ट किया, ये देखिए अब बीस परसेंट का अपर सर्किट मारते जा रही है, मारते जा रही है, और अभी देख सकते हैं नाइन पॉइंट सेवन जीरो के आसपास ये जो है अभी इसने जो है फिफ्टी टू वीक हाई बनाया, फिफ्टी टू वीक हाई बनाया। अब ये कंपनी को खरीदने में बेनिफिट क्या है Vodafone Idea से, देखिए कंपनी का नाम मैं आपके सामने लाता हूँ, ठीक है, ओसवाल एग्रो माइल्स लिमिटेड इस कंपनी का नाम है। अब ये कंपनी क्या काम करती है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों। ये जो कंपनी है रियल स्टेट में है, ठीक है। रियल स्टेट का हालत सही नहीं चल रहा है, सही है, लेकिन टेलीकॉम सेक्टर का भी हालत सही से नहीं चल पा रहा। टेलीकॉम सेक्टर में हालत सही से चल रहा है, लेकिन Vodafone Idea में थोड़ी बहुत आपको परेशानी देखने को मिल जा सकती है आपको।
अब आता है Vodafone Idea की बारी, ठीक है। Vodafone Idea में आज के रेट में देख सकते हैं लगभग जो यहाँ पर 10% की तेज़ी है, जो स्टॉक मैंने आपको बताया उस स्टॉक में आपको 20% की तेज़ी देखने को मिल रही थी। और देख लेते हैं इसमें आपको डिलीवरेबल क्वांटिटी कितना है, यहाँ पर लगभग अगर आप देखो परसेंटेज में बताया जा रहा है दोस्तों, इसमें 25% उठाया जा रहा, सही है। लेकिन अब हम चेक करते हैं, देखिए बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो प्रॉफिट में, मतलब देखिए sell on rally, sell on rally, ठीक है, सेल ऑन रैली मतलब कि जब भी इसमें अपर सर्किट देखने को मिल रहा, बहुत सारे लोग जो है अपना माल उठा उठा के बेच रहे हैं। यहाँ पर देख लीजिए आपके सामने है, देखिए मैं क्यों कुछ गलत या सही बोलूँगा, ठीक है, मुझे क्या मेरे बोलने से कुछ नहीं होगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो आपको दिखाया जा रहा है वो भी एनएसई के ऑफिशियल वेबसाइट में, वो तो आपको मानना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं फाइनेंशियल रिजल्ट की, ठीक है, अब बात कर लेते हैं फाइनेंशियल रिजल्ट की। तो देख सकते हो लॉस के मामले में कितना बड़ा लॉस यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा, पहले 49 था, अब देख सकते हैं मतलब कितना बड़ा आपको यहाँ पर लॉस के मामले में दिखाया जा रहा है। देखिए वहाँ पर मैंने आपको दिखाया था कंपनी में, मैंने आपको बताया था ना, वहाँ पर ये नेगेटिव मार्क नहीं था और यहाँ पर नेगेटिव मार्क है, वो भी दोनों जगह दोनों मंथ में जब भी क्वार्टर रिजल्ट आ रहा है तो भारी नुकसान हो रहा है कंपनी को, ठीक है। ये कंपनी यहाँ पर मैंने आपको दिखाया, ये है Vodafone Idea, और वो जो मैंने आपको दिखवाया ओसवाल था कुछ ऐसे नाम। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं Vodafone Idea, ठीक है। अभी देखिए हम फंडामेंटली थोड़ा बहुत देखते हैं। सबसे पहले आप देखोगे Market कैपिटलाइजेशन, हाँ थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ ये ज़्यादा नहीं है, ये बहुत कम है। किसके आगे कम है? जियो और एयरटेल के आगे। तो देखिए सबसे पहले देखिए अगर जियो है तो जियो बहुत बड़ा है, उसके बाद एयरटेल है तो इतना बड़ा है, लेकिन दोस्तों Vodafone Idea थोड़ा छोटा पड़ जाता है, थोड़ा छोटा पड़ जाता है, देख, देख रहे हो ना। तो ये जो है अपने कॉम्पिटिटर के सामने छोटा है, Market कैपिटलाइजेशन जो है अपने कॉम्पिटिटर के सामने और अपने सेक्टर में जो है इसका Market कैपिटलाइजेशन छोटा है। पहली बात, अगर नीचे आ जाते हो तो, और अगर नीचे आओगे तो इसका रिटर्न ऑन इक्विटी, मतलब अगर आप इसमें अगर आप सौ रुपये इन्वेस्ट करते हो तो आपको यहाँ पर कितना परसेंट निकाल के दिया जाता है, नेगेटिव सेवन परसेंट। आपके पास बचेगा कितना, केवल नाइन्टी थ्री रुपीज़ ये आपको लौटा देगा। तो आपने इन्वेस्ट किया हंड्रेड, आपको रिटर्न निकाल के दे रहा है कितना, नाइन्टी थ्री रुपीज़। यहाँ से आपको बताया जा रहा है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, मतलब ये आपको पैसे को कैसे यूज़ कर रहा है। उसके बाद रिटर्न ऑन इक्विटी, आपको प्रॉफिट कितना दिया जा रहा है, तो नेगेटिव थर्टी सेवन परसेंट के आसपास यहाँ पर आपको दिया जा रहा है। अब ये जो हम ओसवाल के बारे में बात कर लेते हैं तो दोस्तों इसमें आपको लगभग ट्वेंटी परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिल रहा है, और ये भी स्टॉक जो है थ्री रुपीज़ से ही स्टार्ट हुआ था, जहाँ की आइडिया भी थ्री रुपीज़ से स्टार्ट हुआ था। लेकिन दोस्तों आइडिया कई बार थ्री रुपीज़ से स्टार्ट हुआ और, और ये गया टेन रुपीज़, फिर वापस थ्री रुपीज़, फिर वापस टेन रुपीज़, फिर वापस थ्री रुपीज़, मतलब ये अप डाउन अप डाउन करते जा रहा। अब ये जो ओसवाल कंपनी है दोस्तों ये क्या काम करते हैं, ज़्यादातर ये रियल स्टेट और इन्वेस्टिंग के इन्वेस्टिंग में ये कंपनी काम करती है। इसके पास Market कैपिटलाइजेशन छोटा है, लेकिन अपने सेक्टर में जो है जो डिजर्व करता है दोस्तों वो है। उसके बाद अगर हम देख लेते हैं यहाँ पर स्टॉक के बारे में अगर हम देख लेते हैं तो यहाँ पर अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो हंड्रेड रुपीज़ तो यहाँ पर आपको निकाल के देता हूँ वन पॉइंट फाइव, मतलब कि दोस्तों आपके पास अब कितना हो जाता है वन वन पॉइंट फाइव, ठीक है, वन हंड्रेड के आसपास हो जाता है दोस्तों, ठीक है।
मतलब वन हंड्रेड वन रुपीज़ के आसपास निकाल के देता है। अब रिटर्न ऑन इक्विटी कितना यहाँ पर थ्री है, वहाँ पर माइनस कितना था फोर्टी सेवन, सॉरी थर्टी सेवन या फोर्टी सेवन था, ऐसे मतलब नेगेटिव में था Vodafone Idea में, ठीक है ना। तो वहाँ पर कितना ज़्यादा नेगेटिव था यहाँ पर देख सकते हैं। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये जो कंपनी है आपको डेट फ्री मिला। तो देखिए अगर ये कंपनी डेट फ्री है तो आपको ज़्यादातर टेंशन नहीं होगा, क्योंकि देखिए अगर छोटी कंपनी आप ढूंढ रहे हो, मतलब कि पाँच रुपये दस रुपये वाली अगर आप कंपनी ढूंढ रहे हो ना, तो प्लीज़ ये मेरा रिक्वेस्ट है कि आप ऐसी कंपनी ढूंढो जहाँ पर आपको डेट फ्री हो। देखिए अगर डेट फ्री होगा ना तो कंपनी में आपको और भी लंबी तेज़ी देखने को मिल सकता है। जहाँ पर वो स्टॉक दस परसेंट के हिसाब से भाग रहा है उसको भागना चाहिए था बीस परसेंट, लेकिन दोस्तों अपने डेट के हिसाब से कभी कभी कंपनी जो है वीक फील करता है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो। और Market वैल्यू जो है इन्वेस्टमेंट का वो भी यहाँ पर बताया जा रहा है, मोर देन Market कैपिटल है, यहाँ पर देख सकते हैं वो भी बता रहा है। और सबसे अच्छी बात तो ये लगी डेट फ्री कंपनी है। उसके बाद और भी यहाँ पर कुछ कुछ प्रॉब्लम है, तो कंपनी यहाँ पर जो है डिविडेंड नहीं दे रहा है, तो Vodafone Idea भी नहीं दे रहा था, और Vodafone Idea में काफ़ी बड़ा कर्ज था, ऊपर से कंपनी में लॉस भी था, मतलब कर्ज में डूबी हुई है कंपनी। उसके बाद कंपनी को मतलब लॉस भी अच्छा खासा उठाना पड़ा था कंपनी को। और ये है Vodafone Idea का मैं आपको फाइनेंशियल ट्रेंड दिखाना चाहता हूँ, जिसमें कंपनी को 2019 में काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था, काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो चुका था, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा। तो हम इसको हल्के में नहीं ले सकते, बहुत बड़ा नुकसान हुआ था। लेकिन यही नुकसान के वजह से जो स्टॉक का प्राइस काफ़ी नीचे गिर जाता है। ऐसे तो Vodafone Idea में और भी ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंपनी डेट में है। उसके बाद इन, इसका इंट्रिंसिक वैल्यू का पता नहीं है, जो रिटर्न ऑन वर्सेस एफडी या डिविडेंड देखो तो सब कुछ यहाँ पर लो है। लेकिन हाँ, स्टॉक अभी भाग रहा है कुछ दिनों से, ठीक है। जब ये टेन थ्री रुपीज़ के आसपास आया था उसके, उसके बाद ये भाग रहा है। लेकिन मैक्सिमम अगर आप देखना चाहते हो मैक्सिमम, तो ये स्टॉक देख सकते हो दोस्तों, फाइनली जो है ये अपनी मतलब पूरे डाउन में चला गया। अब इसके पास कोई भी ऐसा मौका नहीं है कि और भी नीचे जाए, ऐसा और कुछ भी नहीं लगता। ये Vodafone Idea है आपके सामने। तो फाइनली मैं आपको ये नहीं बताना चाहता हूँ कि Vodafone Idea ख़राब है या उसको ख़रीदना गलत है, नहीं, मैं ये नहीं बताना चाहता हूँ। Vodafone Idea भी सही है अपनी अपनी जगह पर, लेकिन मैं आपको वो बताना चाहता हूँ कि इसी उतने ही प्राइस में, जितने प्राइस में आपको Vodafone Idea मिल रहा उतने प्राइस में ये भी मिल रहा, लेकिन यहाँ पर जो फैसिलिटीज़ आपको मिल रहा वो थोड़ा अच्छा है, थोड़ा सा अच्छा फैसिलिटी आपको मिल रहा है। कंपनी डेट फ्री है, बहुत अच्छा डिलीवरी भी है, और कंपनी अभी प्रॉफिट में भी है, ज़्यादा लॉस में भी नहीं है। और ये भी अगर आप देखोगे लगभग, तो ये दोस्तों ये भी कंपनी जो है लगभग थ्री रुपीज़ से ही स्टार्ट हुआ था। यहाँ देख लीजिए थ्री रुपीज़ के आसपास ही इसने लोएस्ट बनाया था, थ्री रुपीज़ के आसपास। तो ये क्या है, कंपनी थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग दिख रहा, स्ट्रॉन्ग दिख रहा, ठीक है ना। अब तो मुझे लगता है कि ये जो है पेनी शेयर्स के जैसा डिजर्व करता है, पेनी शेयर्स या मल्टी बैगर शेयर जो है ये डिजर्व कर रहा है। इसलिए मैं इसके बारे में आपको बताना चाहता था कि अगर इसमें आपको ट्वेंटी परसेंट मिल रहा तो अच्छी बात है मेरे हिसाब से। तो मेरे हिसाब से ऐसे स्टॉक पे आपको फोकस करना चाहिए खरीदने में, जहाँ पर आपको अच्छा से अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। मतलब समझ रहे हो ना, ट्वेंटी परसेंट मतलब आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो सकता है जो आपको सालों साल। तो आप भी एक बार देख लीजिए क्या सही है क्या गलत है, ठीक ना। बाकी आपको नोटिस करना है या पेपर ट्रेडिंग करना है, कुछ भी करना है तो आप देख सकते हो, जो भी आपको सही लगे ज़रूर देख लीजिएगा।
तो आप भी अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट ज़रूर कर लीजिए, क्या सही है क्या गलत है, क्यों कुछ भी हो सकता है, मैं भी सही हो सकता हूँ, आप भी सही हो सकते हो, ठीक है। कोई भी गलत हो सकता है, गलत भी हो सकता है, सही भी। तो अब आते हैं मुद्दे की बात पे। अगर आप शेयर Market में बिल्कुल नए हो या आप शेयर Market में डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो वो भी फ्री में, तो आप अपना डीमैट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में खोल सकते हो, वो भी फ्री में, ठीक है। यहाँ पर आपको कुछ भी चार्ज नहीं किया जाएगा। अगर आपको फ्री में दिया जा रहा है तो क्या तकलीफ है, फ्री में आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कीजिए। अगर आपको सही लगता है काम कीजिए, अगर आपको गलत लगता है तो छोड़ दीजिए। वैसे भी यहाँ आपसे पैसा नहीं लिया जा रहा। अब क्या है कि यहाँ पर अगर आपसे पैसा नहीं लिया जा रहा तो ये अच्छी बात है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे जगह जहाँ पर आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करना पड़ता है, थ्री हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करना पड़ता है, वो भी डीमैट अकाउंट के लिए। अगर यहाँ पर आपको अच्छा नहीं लगा तो फाइनली आपको यहाँ पर ही आना पड़ेगा। जो जैसे देखिए एंजल और जो जीरोधा जैसे प्लेटफॉर्म है ना, बहुत अच्छे प्लेटफॉर्म है, यहाँ आप सेफ रहते हो, आपका पैसा सेफ रहता है, सेबी से रजिस्टर रहता है, सब मतलब सब कुछ सही रहता है। तो जो काम आप फ्री में कर सकते हो वो काम आप पैसे दे के क्यों करना चाहते हो, क्यों? तो ये अच्छा है ना। और ऊपर से देखिए एंजल ब्रोकिंग में अगर आप काम करते हो तो यहाँ पर आपको जो अपने ग्रुप में ऐड किया जाता है। और देखिए अगर आपके सामने बहुत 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 सारे स्टॉक्स हैं तो आपको पता नहीं चलेगा कि कौन सा स्टॉक है, ये वाला, ये वाला, ये छोटा वाला खरीदना सही है, ये बड़ा वाला खरीदना सही है, या ये लार्ज कैप खरीदना सही है, आपको पता नहीं चलेगा। तो एंजल ब्रोकिंग आपको बताएगा ये स्टॉक खरीदो, ये, ये ऐसा। तो इसमें क्या होगा, आपको नॉलेज मिलेगा। देखिए मैं आपको ये नहीं बोल सकता कि आपको बहुत बड़ा बड़ा प्रॉफिट होगा, लेकिन हाँ ये आपको मैं ज़रूर बोल सकता हूँ कि अगर आप खुद से करते हो तो आपको काफ़ी बड़ा नुकसान होने से बच जाओगे, काफ़ी बड़ा नुकसान होने से बच जाओगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपको नॉलेज तो ज़रूर मिलेगा, नॉलेज तो ज़रूर मिलेगा। डीमैट अकाउंट फ्री में खोले, खोला जाएगा, डिलीवरी फ्री है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे इंट्राडे में लिया जाता है, केवल जो हर जगह लिया जाता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके वहाँ से आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है आप लोगों के लिए।